हाय एवरीवन, सो इस वीडियो में हम लोग देखेंगे स्टूडेंट अटेंडेंस रिकॉर्ड। तो बेसिकली इस क्वेश्चन में हमें स्टूडेंट का अटेंडेंस का रिकॉर्ड दिया रहेगा और उसके बेसिस पे बताना है कि वो स्टूडेंट अटेंडेंस अवार्ड के लिए एलिजिबल है या नहीं। सो बेसिकली इस स्ट्रिंग में तीन लेटर्स कंटेन करेंगे, ए मतलब absent, L for late and P for present. तो जो दो क्राइटेरिया हैं, अगर स्टूडेंट दो दिन से ज़्यादा एब्सेंट होता है या दो या दो दिन से ज़्यादा, तब उसको अवार्ड नहीं मिलेगा। अगर वो लेट होता है कॉन्जिक्यूटिव थ्री डेज़ या उससे ज़्यादा, तब भी उसको अवार्ड नहीं मिलेगा। जैसे अगर इस केस की बात करें तो इसमें क्या है, प्रेजेंट है, प्रेजेंट है, फिर एब्सेंट है। तो एब्सेंट एक ही दिन है, कोई दिक्कत नहीं है। लेट है, लेट है, ठीक है, दो दिन लेट है, वो भी कॉन्जिक्यूटिव, तो कोई दिक्कत नहीं, इसको अवार्ड मिलेगा, ठीक है। अगर इसको अवार्ड कब नहीं मिलता, जैसे एक दिन और एब्सेंट हो जाता, दो दिन का एब्सेंट हो जाता, तब इसको स्टूडेंट अवार्ड नहीं मिलता, ठीक है। अगर मान लो ये एक ही दिन एब्सेंट है तब तो ठीक है, लेकिन अगर कॉन्सिक्यूटिव तीन दिन लेट हो जाता है तब भी अवार्ड नहीं मिलेगा, ठीक है। तो ये कुछ सिनेरियोज हैं। लेकिन लेट में तीन दिन लगातार लेट होगा तभी होगा, जैसे कि दो दिन लेट हुआ, प्रेजेंट हो गया, फिर लेट हो गया, तब कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो ये कुछ क्राइटेरिया हैं, इसी के बेसिस पे हमें बताना है कि वो स्टूडेंट को अवार्ड मिलेगा कि नहीं। तो इसको कोड करते हैं। तो पहले दो तीन वेरिएबल बना लेते हैं, जैसे एब्सेंट, एब्सेंट वेरिएबल एब्सेंट का काउंट मेंटेन करेगा कि कितने दिन एब्सेंट हुए हैं, और लेट वेरिएबल ये मेंटेन करेगा कि कितने दिन लेट हुए हैं। और एक ले लेते हैं स्ट्रिंग का लेंथ, तो n equal to s dot length. Length लेने की ज़रूरत नहीं है, डायरेक्टली हम लोग चलाते हैं फॉर, यहाँ लेते हैं char C H S to char array. So ये बहुत बेहतरीन सा फंक्शन है जावा में, जो क्या करता है, जैसे इसमें सपोज करो पी पी ए एल ये आया, तो इसको एक एरे में कन्वर्ट कर देगा, ठीक है, कैरेक्टर के एरे में, और फिर एक एक कैरेक्टर उठा के सी एच में रखता जाएगा। तो सबसे पहले चेक करते हैं कि बंदा एब्सेंट तो नहीं है, तो C H double equal to अगर ए है तो वो एब्सेंट है, राइट। अगर एब्सेंट है तो एब्सेंट वाले वेरिएबल का काउंट बढ़ा देंगे, और अगर एब्सेंट वो दो दिन से ज़्यादा है, दो दिन या उससे ज़्यादा है, तब हम क्या रिटर्न कर देंगे कि भाई ये एलिजिबल है ही नहीं, आगे चेक करने की ज़रूरत ही नहीं, तो रिटर्न कर देंगे फॉल्स, राइट। और यहाँ लगा देते हैं इफ़, और चेक कर लेते हैं C H double equal to L कि अगर वो लेट है तो लेट वेरिएबल का काउंट हम बढ़ा देंगे, और चेक कर लेंगे कहीं लेट तीन या तीन दिन से ज़्यादा तो नहीं है, तो late greater than equal to three, अगर ऐसा है तब क्या कर देंगे हम लोग, रिटर्न कर देंगे फॉल्स कि भाई साहब आप एलिजिबल नहीं हो अवार्ड के लिए, ठीक है। अगर वो लेट नहीं है, जो कैरेक्टर वो लेट नहीं, तो लेट का कॉन्जिक्यूटिवनेस वो ब्रेक कर गया, ठीक है, बीच में कुछ प्रेजेंट आ गया या कुछ भी आ गया, तो ये लेट वेरिएबल को फिर से हम लोग ज़ीरो सेट कर देंगे। ये इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, क्योंकि हो सकता है कि पूरे टेन्योर में वो तीन बार लेट हो लेकिन कॉन्जिक्यूटिव नहीं है तो वो इनएलिजिबल नहीं है, राइट। तो इसीलिए हम लोग जब लेट नहीं होता है तब लेट की वैल्यू को ज़ीरो सेट कर रहे हैं। तो ये सारे पैरामीटर्स है जिसके बेसिस पे हम लोग फॉल्स रिटर्न कर रहे हैं। अगर कोई गलती नहीं है इसमें तो ये बंदा सही है, सही है तो क्या रिटर्न कर देंगे, ट्रू, कि भाई आप एलिजिबल हो। तो I think we are sorted. अब इसको रन करके देखते हैं। तो एक टेस्ट केस गलत हो रहा है, तो वो टेस्ट केस देखते हैं कौन सा गलत हो रहा है। अच्छा, इसमें रिटर्न हो रहा है ट्रू, जबकि होना चाहिए फॉल्स, क्योंकि तीन दिन लगातार लेट हो रहा है। इट मीन्स ये वाला कंडीशन कुछ गलत हो रहा है। ओ, यहाँ पर एल्स नहीं लगाया मैं, तो अगर लेट ना आए तब ये लेट जीरो सेट हो, तो यहाँ एल्स लगाना मस्त था, राइट। तो फिर से रन करते हैं, तो सैम्पल टेस्ट केसेस पास हो रहे हैं। अब सबमिट करते हैं। तो बढ़िया फ्रेंड्स, ये सोल्यूशन हमारा एक्सेप्ट हो रहा है। अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा तो लाइक एंड कमेंट करके अपना सपोर्ट दे सकते हैं। Thank you so much for watching this video. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।